हेलो स्टूडेंट्स, तो देखें आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं बहुत ही बेसिक चीजें हैं। बेसिकली देखो आप टेंथ क्लास से इलेवेंथ क्लास में मूव कर रहे हो, ठीक है। तो मैं आपको आज सिखाने वाला हूं फंडामेंटल्स ऑफ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री। यहाँ इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत सारे स्टूडेंट्स के पास ये फीडबैक होता है कि रटने का है, उनको ऐसा लगता है कि चीजें आपको सिर्फ रटनी होती, नहीं। इशू क्या होता है कि हमें बेसिक्स नहीं पता होते हैं। तो इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री आप पढ़ना शुरू करो, ऑब्वियसली उसका जो बेसिक चैप्टर है वो है पीरियोडिक टेबल, वो हम लोग आगे शुरू करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको कुछ बेसिक कंसेप्ट सीखने होंगे, कुछ फंडामेंटल सीखने होंगे, जो अगर आपको अच्छे से आते हैं तो आप इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर बहुत ही स्विफ्टली मूव कर सकते हो। तो अगर आप इनको जानते हैं तो आप आगे मूव कर सकते हैं और सीधा अपने पीरियोडिक टेबल चैप्टर से स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन आप पहली बार टेंथ से इलेवेंथ मूव करके अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो ये लेक्चर आपके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। और इस लेक्चर में मैं आपको सिखाऊंगा वो इंपॉर्टेंट फंडामेंटल्स जिनके बिना आप इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के अंदर मूव नहीं कर सकते हो। So these are fundamentals of IOC, that is inorganic chemistry. Actually ये फिजिकल इनऑर्गेनिक आपके दोनों में ही काम में आती है, लेकिन प्रिसाइजली और ज्यादातर ये आपके इनऑर्गेनिक के अंदर काम में आएंगे, ठीक है। तो देखो आपने आ, सुना होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना क्या होता है क्या नहीं होता है। तो पहले हम वहां से शुरुआत करेंगे, फिर मैं आपको अलग अलग कंपाउंड्स के फॉर्मूले, आयंस के नाम, ये सब लिखना सिखाऊंगा। तो धीरे धीरे हम लोग मूव करेंगे। सबसे पहले देखें हम लोग बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की हम बात करें उससे पहले हम एक एटम की बात करते हैं या एटॉमिक मॉडल की अगर हम बात करें, चिंता मत करो मैं आपको एटॉमिक मॉडल्स नहीं पढ़ा रहा हूं, हम एक एटॉमिक मॉडल की बात कर रहे हैं जिसे हम बोलते हैं क्वांटम मैकेनिकल मॉडल। क्या बोलते हैं? क्वांटम मैकेनिकल मॉडल, जिसके ऊपर हम एटम के स्ट्रक्चर को अज्यूम करके चलते हैं और उसी के बेसिस पर हम चीजों से डील करते हैं। तो देखिए एक मॉडल आपने बचपन से सुना होगा कि भाई एक एटम के अंदर क्या होता है, एक न्यूक्लियस होता है और उस न्यूक्लियस के चारों तरफ अलग अलग शेल्स होते हैं जिन्हें हम एनर्जी शेल्स बोलते हैं या फिर हम इन्हें ऑर्बिट्स के नाम से भी जानते हैं। बट आप ध्यान से सुने कि ये जो क्वांटम मैकेनिकल मॉडल होता है, ये देखो न्यूक्लियस के एटम के अंदर क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं और न्यूट्रॉन्स होते हैं। तो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस प्रोटॉन के अंदर आपके, सॉरी न्यूक्लियस के अंदर प्रोटॉन्स और न्यूट्रॉन्स होते हैं। ये इलेक्ट्रॉन उनके चारों तरफ क्या होते रहते हैं, घूमते रहते हैं। लेकिन अब ये चीजें आप डिटेल में एटॉमिक स्ट्रक्चर में पढ़ोगे, मैं आपको पढ़ाऊंगा, बट अभी आप ध्यान दें क्वांटम मैकेनिकल मॉडल जो है वो इस घूमते हुए इलेक्ट्रॉन का कौन सा नेचर कंसीडर करता है? वेव नेचर। ये आपको समझना होगा, कौन सा नेचर कंसीडर करता है? वेव नेचर कंसीडर करता है। मतलब ये इसको एक इलेक्ट्रॉन वेव मान के चलता है, ठीक है। और किसी भी वेव को डिनोट करने के लिए हमारे पास एक मैथमेटिकल फॉर्मूला है, मैथमेटिकल फंक्शन होता है, उसे हम उसका वेव फंक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? वेव फंक्शन, ठीक है। ये कुछ टर्म्स होते हैं। तो बेसिकली मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूं कि यहां पर जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, देखो इलेक्ट्रॉन वैसे एक पार्टिकल होता है, क्या होता है? पार्टिकल। लेकिन न्यूक्लियस के चारों तरफ जो इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, हम उसका पार्टिकल नेचर नहीं कंसीडर करते हैं, हम उसका वेव नेचर कंसीडर करते हैं। ये चीज हमें एक साइंटिस्ट ने सिखाई थी, इसका नाम होता है डिब्रॉय। इंडियन लैंग्वेज में हम उसे डी ब्रोगली बोलते हैं। तो ये भी आप सीखोगे, अभी हमें नहीं सीखना है, अभी तो जो मैं बता रहा हूं बस आप तो ध्यान से सुनते जाओ, ठीक है। फिर एक और साइंटिस्ट आया था, इसे हम जानते हैं by the name of Heisenberg. किसके नाम से जानते हैं? हाइजेनबर्ग। हाइजेनबर्ग ने हमें सिखाया कि हम न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन मिलने की we can only define probability, probability of finding electrons, of finding electrons around the nucleus. तो हम न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन मिलने के सिर्फ चांसेस बता सकते हैं। मतलब मैं ऐसा नहीं बोल सकता कि न्यूक्लियस से इस पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन मिलेगा ही मिलेगा, नहीं, आप सर्टन नहीं हो, अनसर्टन हो, इलेक्ट्रॉन मिल सकता है। तो देखो न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन यहां भी मिल सकता है, यहां, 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 कहीं पर भी मिल सकता है। क्या मिल सकता है? इलेक्ट्रॉन कहीं पर भी मिल सकता है। तो जहां इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस होते हैं उस रीजन को हम डिफाइन करते हैं। आप समझो, आपने सीखा है, बचपन में भी सीखा होगा कि न्यूक्लियस के चारों तरफ अलग-अलग शेल्स होते हैं। जो पहला शेल होता है उसे हम बोलते हैं के शेल, सीखा ना बचपन में। जो सेकंड शेल होता है उसे हम कहते हैं एल शेल। जो थर्ड शेल होता है उसे हम बोलते हैं एम शेल, और इस तरह से अलग-अलग शेल चलते जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको समझा रहा हूं कि शेल का मतलब क्या होता है। शेल न्यूक्लियस के चारों तरफ वो एक रीजन होता है, वो एक स्पेस होता है जहां पर इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस होते हैं, जहां इलेक्ट्रॉन मिलने की प्रोबेबिलिटी होती है। तो अगर हम शेल को दिखाएं तो जैसे दिखाते हैं, जैसे न्यूक्लियस है, मान लो मुझे फर्स्ट शेल दिखाना है, तो फर्स्ट शेल क्या होगा, मान लो ये रीजन है न्यूक्लियस के चारों तरफ जहां पर इलेक्ट्रॉन मिल सकता है, तो इस पूरे रीजन में इलेक्ट्रॉन कहीं पर भी मिल सकता है।
समझ पा रहे हैं? इसे हम शेल बोलेंगे। ये जो मैंने रीजन शेड किया है ना, इसको हम इलेक्ट्रॉन क्लाउड के नाम से जानते हैं। क्या बोल देते हैं हम? Electron cloud. ये आपको बताता है कि न्यूक्लियस के चारों तरफ इस पूरे रीजन में इलेक्ट्रॉन कहीं पर भी मिल सकता है। ये हल्का सा आपको आइडिया होना चाहिए कि हम इलेक्ट्रॉन क्लाउड किसे बोलते हैं। टर्म आप ऑलमोस्ट पूरी केमिस्ट्री के अंदर यूज करते रहोगे, इलेक्ट्रॉन क्लाउड, इलेक्ट्रॉन क्लाउड, और कुछ बच्चे उस इलेक्ट्रॉन क्लाउड नाम से कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इसलिए मैं आपको समझा रहा हूं कि इलेक्ट्रॉन क्लाउड का मतलब क्या है। ये एक तरीका है रिप्रेजेंट करने का। जैसे मान लो मैं आपको एक छोटा सा काम करने को दूं, एक एरिया है, एक सिटी है मान लो, ठीक है, उस सिटी में ये मान लो आप एक जंगल में गए, ठीक है, और उस जंगल में आपको किसी एक पर्टिकुलर स्पीसी को ढूंढना था, मान लो आपको टाइगर ढूंढना है, ठीक है, तो आपने देखा कि इस पूरे रीजन में टाइगर मिलने के चांसेस कहां पर हैं, आपने उसको शेड कर दिया ये रीजन को कि भाई इस रीजन में टाइगर मिलने के सबसे ज्यादा चांसेस हैं। बताओ क्या आप हंड्रेड परसेंट सर्टन हो कि यहां टाइगर मिलेगा? नहीं, आपने बोला कि यहां टाइगर मिल सकता है, हो सकता है टाइगर यहां भी मिल जाए, हो सकता है यहां भी मिल जाए, लेकिन टाइगर मिलने के मैक्सिमम चांसेस कहां हैं? यहां पर हैं। इस पूरे रीजन में टाइगर कहीं पर भी मिल सकता है। तो एक तरीके से आपने टाइगर क्लाउड डिफाइन कर दिया। क्या? Tiger cloud. इस एरिया में अगर आप चले जाओ तो आपको टाइगर मिलने की बहुत ज्यादा प्रोबेबिलिटी है, बहुत ज्यादा चांस। ऐसे ही इस रीजन में आप चले जाओ तो इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस क्या हैं? बहुत ज्यादा। जैसे मैंने इसको बोल दिया टाइगर क्लाउड, इसको मैंने क्या बोला? Electron cloud. सबसे पहले आपको इलेक्ट्रॉन क्लाउड का मतलब पता होना चाहिए कि उसे हम इलेक्ट्रॉन क्लाउड बोलते किसे हैं। क्लियर है? इलेक्ट्रॉन क्लाउड का मतलब नहीं कि यहाँ बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स हैं, नहीं। इलेक्ट्रॉन क्लाउड स्पेस में वो जगह है, वो रीजन है जहां इलेक्ट्रॉन मिल सकता है, उसी रीजन को हम लोग क्या बोल देते हैं? इलेक्ट्रॉन क्लाउड बोल देते हैं। ठीक है, बाकी फिर मैं आपको भी और डिटेल में सिखाऊंगा, अभी तो आपको बेसिक चीजें सिखा रहा हूं। तो ये छोटी मोटी चीजें हैं, हम जो भी पढ़ने वाले हैं वो सब इसके ऊपर बेस्ड है। एक तो हम न्यूक्लियस के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन मिलने के सिर्फ क्या बताते हैं? चांसेस, और दूसरा हम वो रीजन जहां इलेक्ट्रॉन मिल सकता है उसको हम क्या बोल देते हैं? इलेक्ट्रॉन क्लाउड बोल देते हैं। ठीक है, चलिए अब देखें इस मॉडल से कुछ नंबर्स निकलते हैं जिन्हें हम बोलते हैं क्वांटम नंबर्स। तो सबसे पहले मैं आपको मिलवाऊंगा क्वांटम नंबर्स से। हम ये देखेंगे कि क्वांटम नंबर्स क्या होते हैं और उनसे हम क्या-क्या चीजें पता कर सकते हैं। तो देखो, क्वांटम नंबर्स बेसिकली आपके पास एक सेट ऑफ नंबर्स होता है। क्या होता है? सेट ऑफ नंबर्स जो किसी एटम में इलेक्ट्रॉन की लोकेशन को दिखाता है कि एक एटम में इलेक्ट्रॉन कहां मिल सकता है। ठीक है, तो अभी मैं उन डिटेल्स में नहीं जा रहा हूं, मैं सिंपल आपके सामने डिफाइन करने जा रहा हूं। हर क्वांटम नंबर का अपना एक मतलब होता है। टोटल आपके पास चार क्वांटम नंबर्स होते हैं। इसमें जो सबसे पहला क्वांटम नंबर है उसे हम बोलते हैं प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। क्या बोलते हैं? Principal quantum number.
या और इसे हम डिनोट करते हैं एन से। किसे डिनोट करते हैं? एन से, ठीक है। तो देखो ये जो क्वांटम नंबर्स आप पढ़ रहे हो, जो भी आप पढ़ रहे हो, ये लास्ट में जाके सब एक साथ अटैच होंगे। अभी तो हम सबको अलग-अलग पढ़ेंगे, समझेंगे, फिर सबको जब एक साथ लिंक करेंगे तो आपको सारी कहानी समझ में आएगी। तो बहुत ध्यान से देखते जाओ, समझते जाओ, मैं समझा रहा हूं। प्रिंसिपल क्वांटम नंबर क्या बताता है? तो principal quantum number it represents, it represents a shell around the nucleus. तो principal quantum number basically nucleus के चारों तरफ एक शेल को, एक उस रीजन को डिफाइन करता है जहां पर इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस होते हैं, ठीक है। Each value of n, each value of n represents, represents a shell, या फिर आप इसे ऑर्बिट भी बोलते हो। तो ये आपने अभी डिफाइन किया था ना, K shell, L shell, M shell, इनको आप शेल भी बोल सकते हो, शेल, एनर्जी शेल, या फिर आप क्या बोलते हो इन्हें ऑर्बिट भी बोलते हो। तीसरी चीज, ये चलो पहले देख लेते हैं। तो ये न्यूक्लियस है आपका, तो न्यूक्लियस के चारों तरफ अब आप अलग-अलग शेल्स डिफाइन कर सकते हो। जैसे ये, ये वाला जो रीजन है इसे हम बोलेंगे n equal to one. n equal to one कौन से शेल को रिप्रेजेंट करता है? के शेल को। फिर ऐसे देखो इसके अराउंड एक और शेल बनेगा, इसे हम बोलेंगे एल शेल। जो ना बताया था n इक्वल टू क्या बन जाएगा 2। फिर इसके अराउंड एक और शेल बनेगा जिसे हम बोलेंगे एम शेल। और बताओ एम शेल के लिए n इक्वल टू क्या हो जाएगा 3। तो n की हर वैल्यू न्यूक्लियस के चारों तरफ एक शेल को दिखाती है और इस तरह से इनफाइनाइट शेल हो सकते हैं 1 2 3 4 5। सिर्फ इंटीग्रल वैल्यूज चलेंगी, फ्रैक्शनल वैल्यूज यहां पर नहीं होंगी। तो n equal to one, n equal to two, n equal to three and so on. ये कहानी क्या होगी, आगे बढ़ती जाएगी। तो सबसे बात आपको शेल का या ऑर्बिट का मतलब समझ में आना चाहिए। न्यूक्लियस के चारों तरफ का वो रीजन जहां इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस हैं उसे हम लोग किससे डिनोट करते हैं, शेल से डिनोट करते हैं, ठीक है। चलिए तीसरी बात देखें, जैसे जैसे n की वैल्यू बढ़ती है, as value of n increases, energy and size of shell increases. तो जैसे जैसे n की वैल्यू बढ़ती जाती है वैसे वैसे शेल का साइज भी बढ़ता है और साइज शेल की एनर्जी भी। यानी फर्स्ट शेल की एनर्जी सबसे कम होती है, सेकंड शेल की उससे ज्यादा, थर्ड शेल की उससे भी ज्यादा, फोर्थ शेल की उससे भी ज्यादा। तो अगर हम एनर्जी के टर्म्स में कंपेयर करें तो देखो आपका जो फर्स्ट शेल होता है उसकी एनर्जी सबसे कम होती है। कौन से शेल की? फर्स्ट शेल की। तो देखो फर्स्ट शेल जैसे n इक्वल टू वन लिखा तो ये लोवेस्ट एनर्जी वाला होता है, और देखो इसकी लोवेस्ट एनर्जी है ना, तो इसे हम बोलते हैं ग्राउंड स्टेट। क्या बोलते हैं? Ground state. इसी तरह जो अगला शेल होगा n इक्वल टू टू, उसकी एनर्जी n इक्वल टू वन से ज्यादा होगी। ये आप समझें, आप जैसे जैसे न्यूक्लियस से आगे बढ़ते जाओगे शेल की एनर्जी बढ़ती जाएगी, क्योंकि न्यूक्लियस का अट्रैक्शन फोर्स क्या होता जाएगा, कम होता जाएगा। N इक्वल टू टू को हम बोलते हैं फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट। ऐसे जब n इक्वल टू थ्री पे जाओगे तो उसे हम कहेंगे second excited state, n equal to four पे जाओगे उसे हम बोलेंगे third excited state and so on चलती रहेगी। तो फर्स्ट शेल की एनर्जी सबसे कम होती है और जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे शेल की एनर्जी भी क्या होती जाएगी, बढ़ती जाएगी। तो सबसे पहले हमने डिफाइन किया कि न्यूक्लियस के चारों तरफ क्या होता है, शेल, जहां पे इलेक्ट्रॉन मिलने के चांसेस होते हैं। और शेल को कौन डिनोट करता है? शेल को डिनोट करता है n। N की हर वैल्यू एक शेल दिखाती है, तो वन टू थ्री फोर, जैसे जैसे n की वैल्यू बढ़ती जाती है वैसे वैसे शेल की साइज और एनर्जी दोनों ही बढ़ती जाती है। एक बार आप दोबारा लिख लेना, n इक्वल टू वन को हम ground state, n equal to two को फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट और n इक्वल टू थ्री को हम सेकंड एक्साइटेड स्टेट के नाम से जानते हैं। ठीक है, चलिए फर्स्ट क्वांटम नंबर सीखने के बाद हमारे पास आता है अपना सेकंड क्वांटम नंबर। जो सेकंड क्वांटम नंबर है उसे हम कहते हैं एजीमुथल क्वांटम नंबर, एजीमुथल या फिर आप इसे एंगुलर क्वांटम नंबर बोलते हो। ठीक है, तो देखो ये चीज हम डिटेल में एटॉमिक स्ट्रक्चर में और पढ़ेंगे दोबारा से, पर अभी यहां जो काम में आएगा मैं सिर्फ आपको वो चीज सिखाने वाला हूं। तो देखो एजीमुथल क्वांटम नंबर किसको डिफाइन, किसको रिप्रेजेंट करता है? It represents, it represents a subshell, subshell in a shell. तो देखो पहले आपने डिफाइन किया शेल, अब शेल के अंदर क्या होता है, सबशेल, ये आपको समझना होगा। भाई सबसे पहले क्या मिलेगा आपको, शेल, शेल के अंदर क्या होता है, सबशेल। तो एजीमुथल क्वांटम नंबर को हम एंगुलर क्वांटम नंबर भी बोलते हैं, उसे हम एल से डिनोट करते हैं। ठीक है, दूसरी चीज, each value of L, each value of L defines, या फिर आप सिंपली बोल सकते हो, चलो डिफाइंस ही लिख लेते हैं, defines a subshell in a shell. तो L की हर वैल्यू एक शेल के अंदर किसको डिफाइन करती है, सबशेल को डिफाइन करती है। ठीक है, तीसरी चीज देखें, ये सब याद ही रखना, आपको धीरे धीरे समझ में आता जाएगा, अपने आप याद हो जाएगा।
For a given value of n, given value of n, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, given value of n there will be, there will be n, अभी समझ में आ जाएगा मैं बताऊंगा तब, बस लिख लो, n values of L which ranges from 0 to n minus 1। ठीक है, तो अब देखो n किसको डिफाइन करता है, शेल को। एक गिवन शेल के अंदर उसका पार्ट होता है सबशेल। शेल, शेल का सब पार्ट क्या हो गया, सबशेल। अब शेल के अंदर कितने सबशेल हैं वो आपको शेल के नंबर से पता लगेगा। जैसे देखो फर्स्ट शेल, फर्स्ट शेल, या फिर आप इसे के शेल भी बोल सकते हो, बोल सकते हो ना। तो फर्स्ट शेल के शेल के लिए एन की वैल्यू क्या होती है, 1 है। तो एन की देखो यहां पढ़ो, for a given value of n, तो एन की वैल्यू कितनी है, 1, there will be n values of L। तो अगर एन की वैल्यू 1 है तो एल की वैल्यू भी एक ही होगी। तो हम यहां लिखेंगे वैल्यूज ऑफ एल, तो कितनी वैल्यूज आएगी एल की, एक वैल्यू आएगी, और वो जो वैल्यूज होंगी ranges from 0 to n minus one. तो देखो एन की वैल्यू 0 से एन माइनस वन, एन की वैल्यू 1 रखोगे तो 1 माइनस 1 0 हो गया, तो 0 से 0 यानी एल की एक वैल्यू आएगी और वो वैल्यू कितनी होगी, एल इक्वल टू 0। ध्यान देना एल इक्वल टू 0 भी एक वैल्यू है, एल इक्वल टू 0 मतलब नहीं कि कोई वैल्यू नहीं आई, नहीं, एल की एक वैल्यू आएगी और वो एक वैल्यू कितनी है, एल इक्वल टू 0। एल की हर वैल्यू एक सबशेल को डिफाइन करती है, तो जब एल 0 आता है तो इसे हम बोलते हैं एस सबशेल। क्या बोलते हैं, एस सबशेल बोलते हैं। थोड़ा सा पेशेंस रखो, सब सीख जाओगे, उतावले मत हो बिल्कुल भी। चलिए बढ़ते हैं सेकंड शेल पे। सेकंड शेल जिसे हम लोग एल शेल भी बोलेंगे, है ना। चलिए एल शेल के लिए एन कितना हो गया, 2। अब बताओ एन 2 है तो एल की कितनी वैल्यूज आएंगी, दो वैल्यूज आएंगी। कौन कौन सी, 0 से 2 माइनस 1 यानी 1, यानी एल की एक वैल्यू तो होगी 0 और एल की एक वैल्यू क्या होगी, 1। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि सेकंड शेल में दो सबशेल होते हैं। L इक्वल टू 0 डिनोट करता है एस सबशेल को, L इक्वल टू 1 डिनोट करता है पी सबशेल को। तो देखो हम इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं कि भाई फर्स्ट शेल में एक ही सबशेल होता है, तो उसे हम ऐसे लिखते हैं 1s, फर्स्ट शेल का एस सबशेल। सेकंड शेल में दो सबशेल होते हैं तो उन्हें हम लिख सकते हैं 2s एंड 2p। तो जो आपने नंबर लिखा, जो बाहर वाला नंबर है वो n, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू यानी शेल बता रहा है, अंदर वाला जो नंबर है वो सबशेल यानी 2s है। तो देखो इसके लिए n हो गया 2 और l हो जाएगा 0, इसके लिए n हो गया 2 और l हो जाएगा 1। तो यहां से हम सीख पा रहे हैं कि एक गिवन शेल में हम कैसे सबशेल बता सकते हैं। तो फर्स्ट शेल में एक सबशेल होता है, सेकंड शेल में दो सबशेल होते हैं। चलिए इसी तरह बढ़ते हैं आगे, हम बात करते हैं थर्ड शेल की, कौन से शेल की? थर्ड शेल। तो थर्ड शेल के लिए n की वैल्यू हो जाएगी थ्री, एन थ्री, तो L की कितनी वैल्यूज आएंगी? हाँ, थ्री वैल्यूज आएंगी। कौन कौन सी? L equal to zero, L equal to one and L equal to two. L equal to zero S subshell, L equal to one P subshell, L equal to two होता है डी सबशेल। हाँ, ये मैं आपको बता रहा हूं, आपको ध्यान रखना पड़ेगा। L वन है तो P है, L जीरो है तो S है, और L टू है तो कौन सा होगा? D सबशेल। तो थर्ड शेल में तीन सबशेल हो गए, three S, three P and three D, सही ना? ये बहुत काम में आएगा जब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखेंगे। तो बताओ इसी तरह n इक्वल टू फोर में, तो n इक्वल टू जब आपके पास फोर होगा, यानी जब आप फोर्थ शेल में आ चुके होंगे तो n की वैल्यू हो जाएगी फोर। उस केस में L की चार वैल्यूज मिलेंगी, L equal to zero, L equal to one, L equal to two and L equal to three. L equal to zero मतलब S subshell, P subshell, ये होता है D, इसके आता है F। ये अलग चलते हैं, इसके बाद अल्फाबेटिकल चलता है S P D F, A B C D E F आ गया, F के बाद क्या आएगा? G। तो जब L इक्वल टू फोर होगा तो G, L equal to five होगा तो H, L equal to six होगा तो I, तो F G H I J K L M ऐसे चलता जाएगा। पर ये आप भी जानते हो और मैं भी जानता हूं कि F के आगे काम आते नहीं है, इसलिए हम उनकी चिंता भी नहीं करने वाले। तो समझें, हमने सबसे पहले एक एटम में शेल डिफाइन किया, उस शेल के अंदर आपको क्या मिला? सबशेल। तो सबशेल को किससे पहचानते हैं? L से। L की हर वैल्यू एक सबशेल को दिखाती है। फिर देखो, हम इसे एंगुलर क्वांटम नंबर भी बोलते हैं। क्यों बोलते हैं? It is also known as, also known as angular quantum number. Angular QN लिख रहा हूं क्वांटम नंबर को, as we can calculate orbital angular momentum of electron by। तो देखो, अगर आप इलेक्ट्रॉन का ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम, या आप तो सिंपल बोल दो एंगुलर मोमेंटम, ठीक है ना, अभी हम इसके पचड़े में नहीं पढ़ते हैं क्योंकि ये हमारे इनऑर्गेनिक में ज्यादा काम में नहीं आता है, तो सिर्फ एंगुलर मोमेंटम भी बोल सकते हो आप अभी के लिए, फिर एटॉमिक स्ट्रक्चर में और डिटेल में पढ़ोगे तो इसका एक फॉर्मूला बनता है h upon two pi into root L into L plus one. तो अगर आपको सबशेल पता है एस है, एस के लिए एल जीरो है, तो बताओ इसके लिए ऑर्बिटल एंगुलर मोमेंटम कितना हो जाएगा? जीरो। पी के लिए कितना हो जाएगा? H upon two pi into L के लिए वन रखो तो वन प्लस वन हो गया टू, तो रूट टू। डी के लिए कितना हो जाएगा? H upon two pi into two into three root six, और एफ के लिए कितना हो जाएगा? फोर इंटू थ्री रूट ट्वेल्व। समझ पा रहे हैं? तो इसलिए हम इसको एंगुलर क्वांटम नंबर के नाम से भी जानते हैं। एक और छोटी चीज बता दूं, काम तो कभी आपके आएगी नहीं, बट स्टिल ये एसपीडीएफ का मतलब क्या होता है? एसपीडीएफ को इनका जो सिग्निफिकेंस है वो ये है, एस का मतलब आपके पास होता है शार्प, पी का मतलब होता है प्रिंसिपल, डी का मतलब होता है डिफ्यूज्ड, ये इनके फुल फॉर्म्स हैं, और एफ होता है फंडामेंटल। तो यहां से इनको लिया गया है एसपीडीएफ को। कोई सिग्निफिकेंस नहीं है इनका, बट आपकी जनरल नॉलेज बढ़ाने के लिए बता रहा हूं। तो देखो अब हमने क्या कर लिया, शेल डिफाइन कर लिया और शेल के अंदर क्या प्रेजेंट होता है सबशेल, वो डिफाइन कर लिया। शेल को बताता है एन, सबशेल को बताता है एल। अब हम एक इस सिंबल को देखकर बता सकते हैं कि एन और एल की वैल्यूज क्या होगी। फॉर एग्जांपल मैंने आपके सामने लिख दिया 5p, तो मुझे पता है कि ये फिफ्थ शेल है, एन की वैल्यू है 5 और ये पी सबशेल है, एल की वैल्यू कितनी है 1। यानी सिर्फ इतना सा लिखा हो मुझे मिल जाए तो मैं उससे एन और एल दोनों की वैल्यूज कैलकुलेट कर सकता हूं।